वालेकुम viewers, welcome to my YouTube channel Chem Medium. आज की इस वीडियो में हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं that is limitations of Lewis model. Basically आज हम लोगों ने जो मॉडर्न थ्योरीज़ हैं उनके बारे में हम लोगों ने डिस्कस करना है, ठीक है। और वो जो मॉडर्न थ्योरीज़ हैं उनको डिस्कस करने से पहले हमें लिमिटेशंस पता चलेंगी कोवेलेंट इसकी Lewis Model की, तो ही हम इसको आगे लेके चल सकेंगे। Lewis Model बेसिकली क्या है? Lewis Model आप लोगों ने कल पढ़ा, ठीक है। वो बेसिकली क्या था जिसके अंदर हम लोगों ने हमने देखा कि जो आपके पास आयनिक बॉन्ड है वो क्या होता है, कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है, उसकी शेप्स हम लोगों ने देखी, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड क्या है, उसकी हम लोगों ने एग्जांपल्स देखी। उसमें बेसिकली हमने यही देखा कि इलेक्ट्रॉन पेयर जो है वो कहाँ से कहाँ जाता है और बॉन्ड किधर से किधर बन रहा है। सिर्फ यही चीज़ें हम लोगों ने देखी। यानी हमें जो Lewis Model हम लोगों ने पढ़ा है वो हमें क्या क्या चीज़ें बताता है। एक बात तो वो हमें बताता है कि how atoms are bonded to one another, कि एटम्स आपस में किस तरह से उनका बॉन्ड बना है। और दूसरी चीज़ वो बताता है कि how electron pairs are shared between bonded atoms, यानी बॉन्डेड एटम्स के दरमियान जो इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं वो किस तरह से शेयर हुए हैं, एक बात, और दूसरी बात उनके दरमियान बॉन्ड किस तरह से बना है, ये दो बातें बताते हैं। लेकिन आप मुझे ये बताएँ, फिर हमारे सामने भी ये क्वेश्चन राइज होता है ये वाला कि अगर ये ही दो चीज़ें हमारे लिए इनफ हैं तो फिर जो बाकी चीज़ें हैं, यानी इतनी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड वर्ल्ड ऑफ मॉलिक्यूल्स है जिसके अंदर हम देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो किस तरह से एक दूसरे को बॉन्ड बनाते हैं, तो क्या उनके दरमियान रिपल्शंस नहीं होती? क्या वो रिपल्शंस को फेस नहीं करते? वो उन रिपल्शंस को किस तरह से ओवरकम करते हैं, अपनी शेप को किस तरह से मेंटेन करते हैं? ये सारी चीज़ें हम लोगों को चाहिए होती हैं। हम सोचते हैं इनके बारे में कि Lewis Model हमें इनके बारे में तो कुछ नहीं बता रहा, तो हम किस तरह से इनको कवर करेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि Lewis Model जो हमने पढ़ा है बॉन्ड्स का, यानी आयनिक बॉन्ड का कॉन्सेप्ट, कोवेलेंट का कॉन्सेप्ट और कोऑर्डिनेट कोवेलेंट का कॉन्सेप्ट, वो ओवर सिंप्लीफाइड कॉन्सेप्ट है। ओवर सिंप्लीफाइड कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है कि अभी उसमें और बहुत सारी एक्सप्लेनेशंस जो हैं वो रिक्वायर हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर्स हमें चाहिए, ठीक है। तो अब ये सवाल पैदा होता है कि फिर कौन सा ऐसा मॉडल होगा जो इस पूरी रिक्वायरमेंट को पूरा करेगा। तो उस रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए जो एक ट्रू मॉडल होता है, यानी आप कह लें कि ट्रू मॉडल जो होता है हमें किस क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ट्रू मॉडल, एक जो सही मॉडल होता है वो हमें क्या क्या चीज़ें बताएगा, ये चीज़ें हमें, ये चीज़ जाननी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो जो एक प्रॉपर मॉडल होता है वो क्या क्या चीज़ें हमें बताता है, उसमें सबसे पहले तो हमें शेप्स के बारे में पता हो, ठीक है। इन ये पीछे हमने जो Lewis Model पढ़ा इसमें हमने कोई शेप्स वगैरह तो नहीं देखी हैं सच कि ये कौन सी शेप बना रहा है, प्रॉपर उन शेप्स के नाम के हिसाब से हम लोगों ने नहीं देखा वो कौन सी शेप बना रहा है, और कोवेलेंट बॉन्ड और आयनिक बॉन्ड के नतीजे में किस तरह की शेप बनती है, ठीक है। तो ये शेप्स के बारे में हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देता। शेप्स हमें पता होनी चाहिए, ठीक है, शेप्स पता हों हमें, मॉलिक्यूलर ज्योमेट्रीज़ पता हों। ज्योमेट्रीज़ का मतलब होता है कि जो आपके पास अरेंज्ड हैं इलेक्ट्रॉन पेयर्स या जो बॉन्ड्स बने हुए हैं उनके दरमियान कितने एंगल्स हैं, कितने उसके एजेस हैं, वो कैसी शेप बनाता है। और इस ज्योमेट्री का मतलब है एंगल्स और एजेस के बारे में हमें पता हो, ठीक है। दूसरी चीज़ हमें बताए वो बॉन्ड पोलैरिटीज़ के बारे में कि अगर बॉन्ड कोई पोलर है तो वो क्यों पोलर है, किस वजह से पोलर है, ठीक है, और उसके पास पोलैरिटी ज़्यादा क्यों है, अगर कम है तो फिर कम क्यों है, ठीक है। दूसरी चीज़ हमें बॉन्ड डिस्टेंसेस के बारे में पता चले, यानी वो मॉडल्स ऐसे हों जो हमें ये सारी चीज़ों के बारे में बताएं। बॉन्ड डिस्टेंसेस के बारे में हमें पता हो, ठीक है, बॉन्ड डिस्टेंसेस हैं, बॉन्ड पोलैरिटीज़ हैं, ज्योमेट्रीज़ हैं, शेप्स हैं। इसके अलावा एनर्जी ट्रांजिशंस के बारे में हमें बताएं। एनर्जी ट्रांजिशंस आपको पता है ना कि जो हम लोगों ने पिछले चैप्टर फाइव के अंदर हम लोगों ने देखी हैं, हमने कहा कि हम जब उसे हाई रिजॉल्विंग पावर स्पेक्ट्रोमीटर के अंदर रख के देखते हैं तो फिर मज़ीद लाइंस बनती हैं। जब हम मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो फिर जीमैन इफेक्ट शो होता है, जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो स्टार्क इफेक्ट शो होता है। तो ये सब क्यों होता है, किस वजह से होता है, उसमें यह कि वेरियस एनर्जी ट्रांजिशंस हो रही होती है ना, ठीक है। तो ये लेविस कॉन्सेप्ट तो इस तरह की किसी चीज़ को एक्सप्लेन नहीं कर रहा, कोई भी एनर्जी ट्रांजिशन के बारे में नहीं बता रहा, ठीक है, जो स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेक्निक्स के अंदर हमें पता चलती हैं, ठीक है। तो फिर हम ये हम ये चाहते हैं कि वो ये तमाम बिहेवियरल इफ़ेक्ट्स हैं, ठीक है। क्या चीज़ें हैं ये? बिहेवियरल फीचर्स हैं, यानी उसके जो आप कहें कि उसका जो बिहेवियर है, उसका जो तरीक़ाकार होता है या उसका जो रद्द अमल होता है, उस तमाम खसूसियात को एक्सप्लेन करना चाहिए। ऐसा मॉडल होना चाहिए जो क्लियर कट पिक्चर बताए, भाई ये शेप होती है इसकी और ये ज्योमेट्री है इसकी, इतनी बॉन्ड पोलैरिटी है इसकी, इतना बॉन्ड डिस्टेंस है इसके अंदर, इतनी एनर्जी ट्रांजिशन इसके अंदर हो रही है जिसकी वजह से ये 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 स्पेक्ट्रम्स हमारे पास हमारे सामने आ रहे हैं, ठीक है। तो फिर हमने क्या किया, हमने बहुत मतलब ये प्रपोजल दिया कि आप साइंटिस्ट के दरमियान जो कॉन्फ्रेंस हुई उसमें ये डिस्कस हुआ कि बहुत सारी थ्योरीज हमारे पास मॉडर्न थ्योरीज होनी चाहिए। फिर वो जो मॉडर्न थ्योरीज हमारे सामने आई उनमें से भी हर एक थ्योरी हर एक चीज़ को एक्सप्लेन नहीं करती, डिफरेंट थ्योरीज दी गई हैं और वो डिफरेंट थ्योरीज जो हैं वो डिफरेंट एस्पेक्ट्स को एक्सप्लेन करती हैं, ठीक है। उसमें सबसे पहली हमारे पास है valence shell electron pair repulsion theory, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं valence shell electron pair repulsion theory, ठीक है। ये एक वेस्पर थ्योरी है हमारे पास, ठीक है। सेकंड हमारे पास है वैलेंस बॉन्ड थ्योरी वीबीटी, ठीक है। थर्ड हमारे पास है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी जिसे हम एमओटी लिखते हैं। इसके अलावा हमारे पास चौथी थ्योरी होती है क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, उसे हम सीएफटी कहते हैं, ठीक है। और एक लिगेंड फील्ड थ्योरी होती है जिसे हम एलएफटी कहते हैं, ठीक है। वेलन वेस्पर थ्योरी जो होती है ये हमें क्या क्या चीज़ें बताती है।
वेस्पर थ्योरी जो है इसकी जो आपको मैं बता दूं कि जो स्पेसिफिकेशन है वो क्या है, ये हमें बेसिकली शेप्स ऑफ मॉलिक्यूल्स के बारे में बताती है, यानी ये मॉलिक्यूल्स किस तरह से एक दूसरे के साथ अरेंज होकर कैसी शेप बनाते हैं ये उसके बारे में बताती है। This VSEPR theory tells us about the shapes of the molecules but does not tell about rest of the factors. Geometries नहीं बताती, बॉन्ड पोलैरिटी नहीं बताती, बॉन्ड डिस्टेंस नहीं बताती, एनर्जी ट्रांजिशन नहीं बताती। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी एक्सप्लेन्स शेप्स, ये शेप्स के बारे में भी हमें बताती है और ये बॉन्ड फॉर्मेशन के बारे में बताती है कि बॉन्ड किस तरह से बना है, किस तरह की अट्रैक्शंस थी, कैसे वो रिपल्शंस को ओवरकम किया, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये बॉन्ड फॉर्मेशन वगैरह वीबीटी हमें बताती है। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी जो है ये हमें बॉन्ड फॉर्मेशन भी बताती है। सबसे पहली चीज़ ये हमें बताती है बॉन्ड फॉर्मेशन, ठीक है। उसके बाद ये हमें बताती है एनर्जी लेवल्स के बारे में, ठीक है। उसके बाद ये हमें बॉन्ड ऑर्डर के बारे में बताती है, बॉन्ड ऑर्डर क्या चीज़ है, ये जब हम इस थ्योरी को पढ़ेंगे तो इसमें मैं आपको क्लियरली बताऊंगी। इसके अलावा ये एनर्जी ऑर्डर को बताती है, किसकी एनर्जी ज़्यादा है, किसकी एनर्जी कम है, ये इन तमाम चीज़ों के बारे में बताती है। C F T, crystal field theory और लिगेंड फील्ड थ्योरी, ये दोनों जो चीज़ें हैं ना, these are for transition elements, ये ट्रांजिशन एलिमेंट्स के लिए हैं और ट्रांजिशन एलिमेंट्स की कोई भी थ्योरी अभी आपके कोर्स में नहीं है, ठीक है। तो ये हम लोग नहीं करेंगे। इसके इन तीन थ्योरीज़ के अलावा एक और थ्योरी होती है हाइब्रिडाइजेशन थ्योरी, ये तकरीबन यहाँ कहीं लाए लाए आती लाए होती है, ठीक है। इसे हम कहते हैं हाइब्रिडाइजेशन थ्योरी। हाइब्रिडाइजेशन थ्योरी जो होती है ना, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये overlapping of, uh, molecular, uh, overlapping of orbitals के बारे में हमें बताती है, ठीक है। इसके अलावा ये हमें बॉन्ड फॉर्मेशन बताती है, शेप्स और ज्योमेट्री ऑफ मॉलिक्यूल्स के बारे में भी बताती है। हाइब्रिडाइजेशन थ्योरी किस किस चीज़ के बारे में बताती है? बॉन्ड फॉर्मेशन कैसे हो रही है, एक ओवरलैपिंग का कॉन्सेप्ट जो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में यूज़ होता है वो यहाँ पर यूज़ होगा, ठीक है। ओवरलैपिंग के बारे में बताती है। इसके अलावा ये शेप्स बताती है, ये ज्योमेट्रीज बताती है, ठीक है। और इसके अलावा ये हमें इक्विवेलेंट वैलेंसीज के बारे में बताती है। ये तमाम चीज़ें हम ये जब थ्योरीज पढ़ेंगे तो इसके अंदर हम इसे देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो थ्योरी हम डिस्कस करेंगे वो valence shell electron pair repulsion theory होगी, तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह शेयर करेंगे। आप इसको रीड कीजिएगा और जहाँ से आपको समझ नहीं आएगी इसको लर्न कीजिएगा, ठीक है गर्ल्स। अभी के लिए इतना काफ़ी है। अल्लाह हाफिज़, see you in the next video.